This is अस्सी हजार रुपए का झाड़ू पोछा लगाने वाला robot. मतलब आप कितना भी रायता फैला दो, ये उसे चाट चाट के चाट चाट के पूरा साफ कर देगा। इसमें camera, Alexa, AI sensor, auto dusting, auto cleaning, auto mopping, मतलब हजारों फीचर्स मिलते हैं। और ये फुल्ली ऑटोमेटिक है, मतलब आपको हाथ लगाने तक की जरूरत नहीं है। आप बस चादर ओढ़ के सो जाओ, पूरे घर की साफ सफाई ये अपने आप कर देगा। तो इस video में हम इसकी सारी testing करेंगे जिससे आपको पता चल सके कि ये robot आपके खरीदने लायक है या नहीं। तो बॉक्स के ऊपर इसके कुछ फीचर्स देखने को मिल जाते हैं, कुछ तस्वीरें छपी हुई हैं और इसे आप ना अपनी आवाज से कंट्रोल कर सकते हैं। मतलब Alexa, गूगल, Siri तीनों भाई बहन इसके अंदर मिल जाते हैं। बॉक्स को ओपन करने पर सबसे पहले हमें यूजर मैनुअल दिखाई देता है और इसे पढ़ना बहुत जरूरी है, वरना सेटअप करने में बहुत दिक्कत आएगी। ये रैंप एक्सटेंशन वाली प्लेट है, बेस एक्सटेंशन में इसे अटैच किया जाता है जिससे robot बिना अटके अपनी जगह तक पहुंच पाए। उसके बाद ये है robot एंड इसकी बेस स्टेशन। एंड robot काफी भारी है यार, मतलब पकड़ने पर इसकी जो क्वालिटी है ना, मतलब काफी प्रीमियम फील हो रही है। अगर वजन की बात करूं तो साढ़े तीन किलो से ज्यादा ही होगा, I mean three point seven या फिर थ्री पॉइंट एट के जी, शायद इसी वजह से वैक्यूम भी अच्छी तरह से कर पाता है। एंड इस मेन स्टेशन के बिना वैक्यूम क्लीनर कुछ भी नहीं कर पाएगा, क्योंकि सारे काम धाम इसी के अंदर होते हैं, लाइक इसकी चार्जिंग, क्लीनिंग, वाटर फिलिंग और भी काफी सारी चीजें हैं जो हम आगे डिस्कस करेंगे। इसके अलावा दो मॉपिंग पैड्स देखने को मिल जाते हैं, एक तीन मूछों वाला ब्रश भी मिलता है, क्लीनिंग सॉल्यूशन, एक ब्रश एंड ये है एक पावर केबल जो मेन स्टेशन में कनेक्ट की जाती है। robot की बिल्ड क्वालिटी काफी मस्त वाली है एंड ऑब्वियस सी बात है, अगर अस्सी हजार रुपए कंपनी ले रही है तो भाई बिल्ड क्वालिटी के साथ तो कंप्रोमाइज नहीं कर सकते ना। सामने Ai Camera मिल जाता है जो काफी परफेक्टली काम करता है एंड इसके अंदर लाइडार नेविगेशन दिया गया है, जिस वजह से आप अंधेरी रात में भी इसे यूज कर सकते हो। नेविगेशन इसका सच में बहुत खतरनाक है, मतलब इस चीज में आपको शिकायत नहीं मिलेगी। इसे यूज करने से पहले इसकी सारी पन्नियां, सारी स्ट्रिप्स, सारे स्टिकर्स आपको हटाने पड़ेंगे एंड इसके नीचे की साइड में भी काफी कुछ देखने को मिल जाता है, लाइक इसके पहिए इतने खतरनाक हैं कि आप इनसे ऑफ रोडिंग भी कर सकते हो। सस्पेंशन भी बिल्कुल मर्सिडीज वाले हैं। यहाँ पे आपको मॉपिंग पैड्स लगाने हैं। I think इसमें कुछ ना कुछ चुंबकीय प्रभाव है क्योंकि ये काफी अच्छी तरह से अटैच हो जाते हैं। एंड तीन मूछों वाला ब्रश यहाँ पे अटैच होता है। ये बीच में इसका मेन ब्रश है जो बाल या फिर जो धागे जैसी चीजें होती हैं उनकी साफ सफाई में काम आता है। एंड इसे आप बाहर निकाल के भी इसकी साफ सफाई कर सकते हो। एंड इसके अंदर चार क्लिप सेंसर्स देखने को मिलते हैं जो robot को गिरने से बचाते हैं, लाइक टेबल, सोफा, किचन, आप कहीं भी यूज करो ये गिरने से पहले अपने आप रुक जाएगा। ये सामने की साइड इस कवर को ओपन करके इसके अंदर से आप ये डस्ट बॉक्स को भी निकाल सकते हो। हालांकि इसे निकालने की जरूरत नहीं है क्योंकि बेस स्टेशन से कनेक्ट होते ही इसकी साफ सफाई ऑटोमेटिक हो जाती है। बाकी फैक्ट्री रीसेट करने के लिए ये एक बटन देखने को मिल जाता है, वाईफाई का सिंबल आपको इधर देखने को मिल जाता है। अब मेन स्टेशन की बात करें तो क्वालिटी इसकी नेक्स्ट लेवल है, मतलब जो मैटी टेक्सचर है इसके ऊपर काफी प्रीमियम फील देता है। बाकी इसे हम robot की पार्किंग कह सकते हैं क्योंकि सारे काम धाम करने के बाद robot यहीं पे आगे अपना खाना पीना और अपनी जो साफ सफाई है सब यहीं पे करता है। इस कवर को अगर आप ओपन करोगे तो इसके अंदर आपको एक डस्ट बैग देखने को मिल जाता है जो यूज एंड थ्रो होता है, मतलब जब एक बार फुल हो जाए तो सिंपली यहाँ से पकड़ के आप इसे बाहर निकाल के फेंक सकते हो। ऊपर की साइड में भी काफी कुछ है, मतलब इस कवर को ओपन करने के बाद दो प्लास्टिक के डब्बे दिखाई देंगे।
ये एक्चुअली वाटर टैंक होते हैं, नीले वाले में साफ पानी भरना होता है एंड ब्लैक वाले में झाड़ू पोछा करने के बाद जो गंदा पानी होता है वो ब्लैक वाले में आके इकट्ठा होता है। पीछे की साइड आपको ऑन ऑफ बटन देखने को मिल जाएगा एंड नीचे यहाँ पे आपको इसकी पावर कॉर्ड अटैच करनी है। अब सेटअप करने के लिए सबसे पहले आपको मेन स्टेशन में पावर सप्लाई देनी होगी। उसके बाद robot में सारी एसेसरीज इंस्टॉल करने के बाद robot को चार्जिंग वाली साइड से बेस स्टेशन में घुसाना पड़ेगा। देन पानी की बोतल में पानी भरो एंड जो सॉल्यूशन है ना उसे भी बीच में अटैच करना पड़ेगा। अब आपको अपने मोबाइल फोन में इनका एक एप्लीकेशन आता है ड्रीम होम के नाम से, उसे इंस्टॉल करने के बाद में फोन को robot से, robot को मेन स्टेशन से, मतलब सारी चीजों को कनेक्ट करना पड़ेगा। देन इसके अंदर कैमरा और सेंसर्स मिलते हैं। अब उनकी हेल्प से आपको जहां जहां मतलब जिस एरिया में सफाई करनी है वो सारी एरिया सेलेक्ट करनी पड़ेगी। मतलब पहली बार आपको मोबाइल ऐप के अंदर पूरी मैपिंग क्रिएट करनी पड़ेगी। उसके बाद में आपको कभी भी कुछ नहीं करना है, बस आपको एक बार बोलना है कि भाई साफ सफाई कर दे, ये पूरे घर की साफ सफाई अपने आप कर देगा। इसके अंदर 5300 पीए सक्शन पावर मिलती है, मतलब आपके घर में जितना भी कूड़ा करकट है सब ये अपने अंदर खींच लेगा और आप इसे ना मतलब किसी भी सरफेस पे यूज कर सकते हो, लाइक वुडन, टाइल, पत्थर, कहीं भी यूज कर सकते हो। और इसके जो सेंसर्स हैं वो भी बिल्कुल परफेक्ट काम करते हैं, लाइक किसी ऑब्जेक्ट से कभी ये टकराता नहीं है, जहां जहां पॉसिबल है वहां वहां बिना फंसे हर कोने की सफाई कर देता है। और पोंछा तो काम वाली आंटी से भी अच्छा लगाता है। एंड पोंछा सुखाने के लिए पंखे चलाने की जरूरत नहीं है। इसके जो मॉपिंग पैड्स हैं वो चाट चाट के पूरी फर्श को मतलब क्लीन कर देते हैं। एंड साफ सफाई कंप्लीट होने के बाद में ये अपनी जगह पे पहुंच जाता है एंड जितनी भी धूल मट्टी और जो भी चीजें इसने इकट्ठी करी होती हैं वो सारी चीजें ये अपनी मेन स्टेशन में फेंक देता है। मतलब ये पूरा ऑटो क्लीनिंग सिस्टम के साथ आता है। और अगर इसकी बैटरी ना डिस्चार्ज होने वाली होती है तो आपको पकड़ के इसे चार्जिंग पे नहीं लगाना है। मान लो ये कहीं पे काम धाम कर रहा है तो इसे पता लगेगा कि हाँ भाई मुझे भूख लग रही है, तो ये ऑटोमेटिक अपनी बेस स्टेशन पे आके अटैच हो जाता है एंड चार्ज होने के बाद में फिर से काम धाम शुरू कर देता है। लेकिन एक बार साफ सफाई होने के बाद में इसका जो ब्लैक टैंक है जिसमें गंदा पानी और गंदी चीजें इकट्ठी होती हैं उसे मैनुअली धुलना बहुत जरूरी है, वरना इसके अंदर से ना स्मेल भी आना शुरू हो जाती है। बाकी आप इसके मोबाइल एप्लीकेशन से काफी सारी सेटिंग्स को कस्टमाइज कर सकते हो, लाइक किस एरिया को कितनी बार साफ करना है, किस एरिया में नहीं जाना है, चाइल्ड लॉक, मतलब काफी सारी चीजें मिल जाएंगी आपको। अच्छा, robot के ऊपर आपको तीन बटन देखने को मिल जाते हैं। एक तो पावर बटन जिसे लॉन्ग प्रेस करने पर ऑन ऑफ हो जाता है, सिंगल क्लिक करने पर यह साफ सफाई शुरू कर देगा। दूसरा स्पॉट क्लीनिंग बटन है, इस पे क्लिक करते ही ये गंदगी ढूंढना शुरू कर देगा ताकि ये उसकी साफ सफाई कर पाए। तीसरा डॉग बटन है, इस पे क्लिक करने पर ये अपनी बेस स्टेशन के पास में पहुंच जाएगा। अगर साफ सफाई की मैं बात करूं तो भाई ये अपने घर के कोने कोने में घुस के बिल्कुल क्लीन मतलब चमका देता है आपकी फ्लोर को। और सेंसर या फिर जो उसका नेविगेशन सिस्टम है काफी खतरनाक है, मतलब कहीं पे अटकता नहीं है, कहीं पे फंसता नहीं है। अगर टेबल वेबल होती है तो वहां से नीचे गिरता नहीं है। अब बात आती है कि आपको ये लेना चाहिए या नहीं, तो मेरे हिसाब से काफी खतरनाक चीज है। मतलब अगर आप बहुत बिजी रहते हैं, आपको आई I mean mean, कोई मेड वगैरह नहीं मिल रही है और रुपया पैसा की आपको कोई टेंशन नहीं है, तो आप इसे आंख बंद करके ले सकते हो। बाकी मैं एक दो महीने इसे और यूज करके प्रॉपर एक रिव्यू लेकर आऊंगा। अच्छा, इसे कौन कौन लेने वाला है कॉमेंट्स में बताओ। बाकी लाइक Share Subscribe krdo.